ब्रम्हान के घोर अंदकार में सबसे पहले प्रगट हुई थी एक शक्ती इसी शक्ती से हुआ तब ब्रम्हान का निर्मान अंदकार से प्रगट होने वाली शक्ती ने सबसे पहले ब्रम्हान की संग्रक्षना के लिए जो नेड़ने लिया वही श्री गनेश कहलाए इस आलोकिक शक्ति को आदी शक्ति के नाम से जाना जाता है यह शक्ति संपूर्ण जगत में व्याप्तनारी शक्ति को भी दर्शाती है आज हम इसी आदी शक्ति को प्रसंद करने का सबसे लोजिकल और प्रामानिक उपाए बताएंगे यह दुसरे उपायों से बिलकुल अलग है इस उपाय को लगातार करते रहने से ब्रामान आपके लिए काम करेगा और आपकी जो भी ज़रूरते हैं उनको पूरा करने के लिए उप्योग संयोग बनाएगा वो कभी कभी हम कहते हैं न कि वो जो भी चाहता है उसे मिल जाता है इस उपाय को करने के बाद आपके आसपास के लोग भी यही कहेंगे बस इस उपाय के पीछे की कंसेप्ट को अच्छे से समझें वीडियो पूरा जरूर देखें और पूरी शद्धा के साथ इसे करें फल कुछ दिनों में 100% मिलेगा नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका देश के सबसे बड़े आध्यत्मिक चेनल आस्तिक इस्पिजल सीक्रेट्स की दुनिया में और यदि आप नए हैं तो आपके अपने चेनल को सबस्क्राइब कर गंटी बजा दीजिए तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं मा आधी शक्ति को प्रसंद करने की तो सबसे पहले उनके बारे में जान लेते हैं भगवती देवी आधी शक्ति ने ब्रह्मान का संचालन ठीक तरह से करने के लिए तीन प्राक्रतिक गुणों की रशना की जो इस प्रकार हैं सत्व, राजस और तामस फिर माँ आदिशक्ती ने तीन देवों की संगरक्षना की और तीन देवियों की रशना की जो हर एक देव की अरधांगनिया बनकर ब्रह्मान को सुचारू रूप से चलाने में सहायक बनी सबसे पहले मा आदिशक्ति महालक्ष्मी के रूप में श्री विश्णु जी के अंतह करण में अवतरित हुई महालक्ष्मी देवी का संबंध सत्व गुणों से है और ब्रह्मान के पालन और संग्रक्षन में श्री विश्णु की शक्ती बनी मा आदी शक्ती महा सरस्वती के रूप में ब्रम्ह देव की शक्ती बनी और ब्रम्ह देव के साथ ब्रम्हान के निर्मान कार्य में उनकी सहायक बनी महा सरस्वती का सम्मध राजस गुणों से है माँ आदी शक्ती माता सती और माता पार्वती के रूप में अवतार लेकर महादेव की अर्धांगनी बनी और ब्रम्हान के संगहार में शिव की शक्ती बनी इनका सम्मंध तामस गुणों से है संपूर्ण ब्रम्हान ही माँ आदी शक्ती है और उनसे ही जन्मे है त्रिदेव और उनसे ही जन्मी है त्रिदेविया मा आदिशक्ती ही इस प्रत्वी लोग की प्रक्रती है ये पेड़, पोधे, नदिया, पहार ये सभी मा आदिशक्ती है और इसी प्रक्रती में हम जीवित है इसी प्रग्रती के कारण ही प्रत्वी लोग पर जीवन संभव हो पाया है अगर हम प्रग्रती को प्रसंद करना चाहते हैं तो हमें प्रग्रती के लिए कुछ करना पड़ेगा जब हम प्रग्रती को मा के जैसा सम्मान और प्यार देंगे तभी प्रक्रती हमें वैसा ही प्यार देगी जैसा एक माँ अपने बच्चे को देती है प्रक्रती सब के लिए समान रुप से प्यार देती है आपने कभी प्रक्रती को पक्षपात करते नहीं देखा होगा लेकिन जो लोग प्रक्रती को बचाने उसके संगरक्षन के लिए काम करते हैं और अपने मन में प्रक्रती के लिए अपनी मा के जिसा आदर और प्यार रखते हैं उनके जीवन में प्रक्रती ऐसे संयोग बना देती है कि उनके सभी काम होते चले जाते हैं और कभी कोई दिक्कत नहीं आती किसी भी वस्तू या प्राणी के लिए अगर हम positive thinking रखेंगे तो वो भी हमें उसी positive energy से भर देगी और देखना उसी positive energy के कारण हमारे सभी काम बनते चले जाएंगे तो एक बात तो समझ आ गई होगी कि मा अदिशक्ती को प्रसंद करने के लिए हमें प्रक्रती के लिए कुछ करना होगा प्रक्रती के लिए हम सबसे बड़ा काम यह कर सकते हैं कि कम से कम अपने जीवन में एक पेड़ लगाएं और उसके बड़े होने और आत्म निर्भर होने तक हम रोज उसकी देखभाल का प्रण ले जब तक पेड़ पानी के लिए हमारे उपर निर्भर रहता है हमें उसकी देखभाल करनी पड़ेगी और एक बार पेड़ पानी के लिए आत्म निर्भर बन जाए तो उसे फिर रोज रोज देख भल की भी जरूरत नहीं होगी आप जितने चाहे उतने पेड़ लगा सकते हैं और यह एक ऐसा काम है जिसे हर कोई कर सकता है और इसके लिए किसी विशेश अनुष्ठान की भी जरूरत नहीं जरा सोचिए आज से कुछ साल बाद ऐसी भीशन गर्मी के दिनों में जब लोग आपके लगाये हुए चायादार व्रक्ष के नीचे खड़े होकर थंड़क का अनुभव लेंगे और मीठे मीठे फलो का अनन लेंगे तो आपको कितनी दुआई मिलेंगी सोच बड़ी रखो नर सेवा ही नारायन सेवा है जितने भी ऑंट्रपीनर्स हुए हैं चाहे देशी हो या विदेशी हिंदू हो या किसी और धर्म के वे सभी इसी विचार धारा पर चलते आ रहे हैं कोई भी एक छायादार व्रक्ष का पोधा लाएं जैसे बर्गत, पीपल, आम, बेल पत्री या कोई आएं का पोधा और उसे अपने घर के पास या कहीं भी लगा दें और कुछ दिनों तक हर दिन उसमें पानी डालें जब पोधा बड़ा हो जाए और पानी के लिए आत्म निर्भर हो जाए तो हर दिन उसकी देखबाल नहीं करनी पड़ेगी आप एक छोटे पोधे को पहले गमले में भी लगा सकते हैं और जब वह पोधा बड़ा हो जाए और गमले में ना समाए तो उसे जमीन में लगा दे घर में गमलों में फूल और दूसरे पोधे जरूर लगाएं सुबा धूप निकलने से पहले पोधों में पानी डाल देना चाहिए सूरी को जल देना भी आज के समय में एक ट्रेक्टिकल उपाए माना गया है जिससे ब्रम्हान की उर्जा को हम अपने अंदर समेट सकते हैं सूरी को हिंदु धर्म में देवता माना गया है और सूरी देव प्रत्यक्ष दर्शन देने वाले देवता हैं आप जरा सोचिए पूरे ब्रम्हान में सूरी देवता की कारण ही जीवन है तो हमें उनकी उर्जा को अपने अंदर केत करने के लिए कुछ तो करना ही चाहिए अगर सूरी को जल अर्पित नहीं कर पाते हैं तो घर से निकलते समय सूरी देव को प्रणाम कर अपना दिन अच्छा बीतने और सभी काम बनने की प्रात्ना करें चंद्रमा की रोशनी में कुछ देर बेट है रात में छट पर भी कुछ समय बेट कर आप चंद्र देव से आश्रिवात प्राप्त कर सकते हैं प्रगरती के लिए पेड लगाने के अलावा एक और अतियावशक काम है प्रदूशन कम करना हम इसके लिए जादा कुछ तो नहीं कर सकते लेकिन अपने घर से निकलने वाले कच्रे को यहाँ वहाँ ना फेक कर उसे सही जगा तक तो पहुँचा ही सकते हैं मनुश्य को भगवान ने इतना आत्म निर्भर इसलिए बनाया है ताकि वो दूसरे जीवों की मदद कर सके आपके घर के आसपास अगर कोई जीव जैसे गाए, बेल, कुटा, चिडिया, चीटिया, दिखाई दे तो ने कुछ न कुछ खाने के लिए और पीने के लिए पानी जरूर दे पक्षियों के लिए एक मिट्टी के बरतन में पानी भर कर रखें इस वीडियो के माध्यम से आस्तिक परिवार अपने सभी सदस्यों को यह समझाना चाहते हैं कि हमारे आसपास की प्रकृती ही हमारी मा हैं जिसके कारण हम जीवित हैं और पेड़ लगाने से, प्रदुशन रोकने से, अन्य जीव जन्तूओं की सेवा करने से और प्रकृती के बीस समय बिताने से ही मा आदिशक्ती पूढ रूप से प्रसंद होंगी और मा आदिशक्ती इसी प्रकृती के रूप में हमारे लिए वर्दान रूपी संयोग बनाते चली जाएंगी और जीवन में कभी किसी वस्तू का अभाव नहीं रहेगा जो भी आप सोचोगे प्रकृती उस वस्तू को आपके सामने लाकर रख देगी जिसे देखकर आप हैरान हो जाओगे आस्तिक परिवार के सभी सदस्यों से निवेधन हैं कि इस वीडियो को पांच लाक लाक लाइक्स तक पहुँचाएं इस उपाय का समर्थन करने के लिए कमेंट जरूर करें और इस वीडियो को समझें और सब को समझाएं पेड लगाने वाले अनोखे उपाय को जन जन तक पहुचाएं और अपनी पूरी जिंदगी पोधार ओपन करते रहें जितना आप प्रकृति को देंगे उतना प्रकृति आपको देगी इस ब्रम्हान में प्रकृति से बड़ा कोई नहीं जो लोग भगवान को नहीं मानते वो भी प्रकृति को मानने से इंकार नहीं कर सकते आस्तिक हो या नास्तिक पोधार ओपन करें और परिणाम स्वयम देखें क्या आप प्रकृति रूपी मा आदिशक्ति के लिए पोधार ओपन करेंगे या नहीं कमिन्ट करके जरूर बताएं जये माभवानी जये मातादी